Hello friends, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, हमें अपने प्लांट से फ्लावरिंग के लिए, अगर आपका प्लांट फ्लावरिंग नहीं कर रहे हैं और कलियां बन रही हैं, फूल नहीं खिल रहे हैं और पेस्ट भी है आपके प्लांट में, मिट्टी में भी फंगस वगैरह कुछ भी है, तो उसके लिए एक आज ऐसा ही फर्टिलाइज़र मैं अपने प्लांट्स में दूंगी, आपके साथ शेयर करूंगी फ्रेंड्स। उससे हमारे प्लांट पे, अगर हमारे प्लांट में फंगस, कीड़े मकोड़े कुछ भी होगा वो भी ठीक होगा और हमारे प्लांट की फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होगी। उसमें बहुत अच्छी मात्रा में पोषक तत्व हैं और आपकी किचन में ही मिलने वाला फर्टिलाइज़र है। आप किसी भी प्लांट में उसको दे सकते हैं, आउटडोर इंडोर में भी और फ्रेंड्स सेकुलेंट में भी उसको यूज़ कर सकते हैं। तो आज का फर्टिलाइज़र हम देंगे फ्रेंड्स, आप परमानेंट में दीजिए या विंटर फ्लावरिंग प्लांट हैं उनमें भी दे सकते हैं। ये देखिए, ये मेरा गेंदे का प्लांट है फ्रेंड, इससे मैं काफ़ी सारे फूल ले चुकी हूँ। अब दोबारा देखिए इस पर फ्लावरिंग हो रही है। तो मैं टाइम टाइम पर यही किचन वेस्ट, किचन से जो भी निकलने वाले हैं छिलके वगैरह जो भी फ्रेंड्स, उस उन्हीं से organic fertilizer ही बना कर देती हूँ, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जो भी मैं अपने प्लांट्स में देती हूँ। ये देखिए, इधर गुलदावदी बहुत ही ज़्यादा ब्लूमिंग कर रहे हैं ये फ्लावर फ्रेंड्स, और मैंने इनको धूप इधर मिलती है तो मैंने इनको धूप में रखा हुआ है क्योंकि इनको सनलाइट बहुत ज़रूरी होती है। जो भी विंटर फ्लावरिंग प्लांट हैं, जो भी हमारे फ्लावरिंग प्लांट हैं, परमानेंट हैं या विंटर वाले हैं, उनको सनलाइट बहुत ही ज़रूरी है। आठ दस घंटे की सनलाइट अगर इनको मिलती रहे तो बहुत ही बेस्ट फ्लावरिंग होती है आपके प्लांट के ऊपर। और धूप के साथ साथ फर्टिलाइज़र तो हमारे प्लांट को चाहिए ही। धूप, पानी, खाद तीनों चीज़ें अगर मिलती रहेंगी तो हमारा प्लांट ग्रोथ करता रहेगा। और हमें टाइम टाइम पे इनको पेस्ट से भी बचाना है और स्प्रे भी करना है पत्तियों के ऊपर। अगर फंगस, मिलीबग या एफिड्स का अटैक है तो उसके लिए भी हमें अपने प्लांट की केयर करनी चाहिए। और तरह तरह के पेस्टिसाइड हैं फ्रेंड्स, आप कर सकते हैं अगर आपके प्लांट पर पेस्ट लगा है तो। आज एक ऐसा ही फर्टिलाइज़र है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये है onion peel. ये मैंने 48 घंटे पहले भिगो कर रखे थे और ये अब बिल्कुल तैयार हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर भी आ गया है प्याज के छिलकों का। इसको आप रेगुलर यूज़ कर सकते हैं, इसको आठ दस दिन में भी अपने प्लांट पर यूज़ कर सकते हैं। आप मिट्टी में भी दे सकते हैं, इसका फोलियर स्प्रे भी कर सकते हैं। और प्याज के छिलकों में बहुत अच्छी, बहुत सारे न्यूट्रिशंस, माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं जो कि हमारे प्लांट की ग्रोथ करेंगे। इसमें विटामिन हैं friends, vitamin B two, B three, B five, B six, B nine, और इसके साथ साथ ही इसमें calcium, iron, magnesium, potash, potash इसमें बहुत अच्छी मात्रा में है जो कि हमारे प्लांट पे फ्लावरिंग लाने में काम करता है। और जिंक है फ्रेंड्स इसमें। और अगर कोई पौधा ग्रोथ नहीं कर रहा है और खाना नहीं ले पा रहा है मिट्टी में से, तो ये उसमें भी मदद करता है। तो आप ये अपने प्लांट में ज़रूर दीजिए और इससे आपका प्लांट ग्रोथ करेगा और खाना जो आप देंगे अपने मिट्टी में फर्टिलाइज़र, वो उसको लेने लगेगा खाना।
तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही देखिए कितना सुंदर मेरा <laughs> फर्टिलाइज़र बन के तैयार हुआ है। और इसको कैसे देना है, इसको डाइल्यूट करके ही दीजिए, क्योंकि मैंने इसको 48 आवर्स छोड़ा है तो फिर मैं इसमें दो पार्ट ही पानी मिलाऊँगी। एक भाग फर्टिलाइज़र, वैसे अगर आप 12 घंटे या 24 घंटे छोड़ते हैं तो आप one part fertilizer one part water रख सकते हैं, लेकिन मैं इसमें दो भाग अभी पानी मिलाऊंगी और उसके बाद आप इसको किसी भी प्लांट में दे सकते हैं। और अगर आपको स्प्रे करना है तो आप एक लीटर पानी में इसको एक लीटर पानी में पचास एम एल मिलाइए, फिर आप प्लांट्स पर स्प्रे कर सकते हैं। और इसमें सल्फ़र पाया जाता है, सल्फ़र से ही हमारे प्लांट में कीड़े मकोड़े नहीं होंगे, उसकी गंध हो, गंध से भी, स्मेल से भी, प्याज की स्मेल से भी चींटियाँ वगैरह कुछ भी नहीं आएंगी प्लांट में। तो आप इसको ज़रूर दीजिए बना करके, और आप इसको छोटे-छोटे प्लांट्स में, बेबी प्लांट्स में, किसी में भी दे सकते हैं। और उससे पहले, देने से पहले आपको अपने प्लांट की गुड़ाई करनी है, क्योंकि मिट्टी लूज़ होगी तभी हम जो फर्टिलाइज़र देंगे वो जल्दी से हमारे प्लांट की रूट्स तक पहुंच जाएगा। तो इसके, इसको आप दो तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप इसको, इसके छिलके लेकर के फ्रेंड्स प्याज के उस मल्चिंग भी कर सकते हैं, प्लांट के ऊपर ऐसे मिट्टी में डाल सकते हैं और वो मल्चिंग का काम करेगा। और दूसरा तरीका अभी मैं आपके साथ शेयर करूंगी फ्रेंड्स कि कैसे दिया है मैंने इसको। तो ये जो बचा है इसको भी मैं ऐसे ही डाइल्यूट करके दूसरे प्लांट्स में दूंगी। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेस्ट फर्टिलाइज़र है और फ्री का मिलने वाला है आपके किचन में। छिलके निकलते होंगे, आप ज़रूर इसको यूज़ कीजिए। फेंकने से अच्छा है कि अपने प्लांट में फर्टिलाइज़र बना करके आप दे सकते हैं। और ये मैंने इसमें ऐसे ही फ्रेंड दो पार्ट मैंने और पानी लिया है उस फर्टिलाइज़र में। अब मैं इसको जो भी मेरे विंटर के प्लांट्स हैं इधर, ये फ्लावरिंग प्लांट, इन सब में दे सकते हैं आप इसको। थोड़ा थोड़ा आप हर प्लांट में दे सकते हैं। इसको आठ दस दिन में यूज़ कर सकते हैं, आठ दिन में यूज़ कर सकते हैं, कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है हमारे प्लांट के ऊपर। पूरी तरह से organic fertilizer है। तो ये देखिए मैं इधर गुलदाउदी में भी दूंगी, बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग है और अभी और नीचे बहुत सारी कलियां बनी हुई हैं तो उनको ये फूल बनने में मदद करेगा ये फर्टिलाइज़र। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेस्ट फर्टिलाइज़र है। और दूसरा तरीका मैं आपके साथ शेयर करूँ फ्रेंड्स ये है, ये देखिए मैंने छिलके अच्छी तरह से सुखा करके मैंने ग्राइंड करके रखे हुए हैं। मैं banana peel fertilizer भी ऐसे ही बनाकर रखती हूँ, उनको सुखा कर अच्छी तरह से धूप में, और फिर आप ऐसे अपने प्लांट में साइड में से थोड़ी सी मिट्टी हटाकर और एक एक चम्मच आप हर प्लांट में डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है फ्रेंड्स, और ये हमारे प्लांट से कीड़े मकोड़े भी भगाने में, जैसा मैं कह चुकी हूँ पहले, कीड़े मकोड़े भी हमारे प्लांट में नहीं होंगे। आप इसको फिर ऐसे डाल करके ढक दीजिए।
और फिर उसके बाद अगर थोड़ी मिट्टी सूखी है तो पानी तुरंत दे सकते हैं आप इसमें। और मेरी ये मिट्टी थोड़ी गीली है तो मैं अभी पानी नहीं दूंगी, मैं थोड़ा बाद में शाम के टाइम पानी दूंगी फ्रेंड्स। तो ये बहुत ही बेस्ट फर्टिलाइज़र है, इसको डब्बे में भर करके आप ऐसे रख सकते हैं और बाद में इसको अपने प्लांट्स में यूज़ कर सकते हैं। इसको भी आठ दस दिन में आप यूज़ कर सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए।